omshanti. 8 फरवरी 2024 आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। आप सभी भाई बहनें जो भी YouTube पर लाइव हैं और जो बाद में भी इसे देखेंगे, वे सभी चैट बॉक्स में omshanti जरूर लिखें। आपके मन में कोई प्रश्न हो वो लिखें, कोई बात आपको स्पष्ट नहीं हुई है वो लिखें, और यदि आपका कोई सुझाव हो तो वो भी आप बताएं, ताकि हम आपके सहयोग से अच्छे से सेवा कर सकें। और गूगल मीट पर जो मिले हुए हैं वे भी सभी इस बात को बहुत ध्यान से नोट करें कि कोई भी आपके मन में प्रश्न उठता है तो आप साथ के साथ पूछ सकते हैं। दोनों के लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, आप उस लिंक से जुड़ सकते हैं। आप सभी के सहयोग से सेवा अच्छे से अच्छी हो सके। आज की मुरली का सार। मीठा मीठा बाबा कहते मीठे बच्चे सदा याद रखो, सदा याद रखो कि हम ब्राह्मण चोटी हैं।
याद रखो,
हम ब्राह्मण क्या हैं?
चोटी
चोटी हैं। चोटी माना
ऊंचते
सबसे ऊंचते ऊंच। कैसे आप ऊंचते ऊंच हुए?
पवित्र परमात्मा से पढ़ते,
हम परम पिता परमात्मा से पढ़ते हैं। 33 करोड़ देवी देवताओं में हम सबसे श्रेष्ठ हैं। कैसे श्रेष्ठ हुए?
क्योंकि हम परमात्मा से पढ़ते हैं,
क्योंकि भगवान हमें आके पढ़ाते हैं। और भगवान हमें आकर कब पढ़ाते हैं?
संगम पर।
संगम पर, जिसके लिए संसार में किसी ने भी इसके बारे में नहीं बताया। उन्होंने बाबा कहते तुम ब्राह्मणों को और शिव बाबा को गुम कर दिया।
ब्राह्मणों को भी गुम कर दिया और शिव बाबा को भी गुम कर दिया।
शिव बाबा
तो हम ब्राह्मण जो है सबसे ऊंच चोटी हैं, इसे बाबा ने हमें समझाया, देखो जिनको गुम किया है उसे तुम विराट रूप में दिखाओ। तो हम सब आदि में, क्योंकि हमारी सृष्टि की आदि प्रैक्टिकल में दिखाई देती है कि सतयुग से शुरू हुई, वन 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 वहां से शुरू हुआ, परंतु बाबा कहते हमारी सृष्टि की आदि तभी होती है जब मैं आता, मैं आकर तुम सारे संसार की आत्माओं को क्या सिखाता हूं?
राजयोग
राजयोग सिखाता हूं, तुम्हें सत्य ज्ञान देता हूं, तुम्हारी दिनचर्या बनाने के लिए तुम्हारा पार्ट लिखने की विधि सिखाता हूं। तुम अपना पार्ट लिखते हो जब मैं आकर लिखना सिखाता, तो वो तुम्हारा है पहला पहला जन्म, डायमंड जन्म, सबसे टॉप जन्म, हाँ अनमोल जन्म, क्योंकि वही तुम्हारी चढ़ती कला होती है, तुम्हारा परिवर्तन होता है, परिवर्तन होना शुरू होता है।
अनमोल जन्म,
जब आप सभी आत्माएं टॉप पर पहुंच जाती हैं, वहां से फिर आपका प्रैक्टिकल जीवन शुरू होता है, ठीक है ना। तो हम ब्राह्मण हैं चोटी, तो उसको विराट रूप में बाबा ने हमें चोटी में दिखाने के लिए समझाया। तो हम देख रहे हैं कि हम सभी ब्राह्मण संगम युग जो सौ वर्ष का है उसकी चोटी में दिखाने के लिए बाबा का डायरेक्शन हुआ। पुरुषोत्तम बन रहे हैं तो हर्षित रहेंगे, क्योंकि भगवान आके हमें पढ़ा रहे हैं, हम पुरुषोत्तम बन रहे हैं। उस समय जो उमंग उत्साह होता है वो कभी नहीं होता। जब हमें किसी भी ट्रेनिंग के अंदर एडमिशन होता है तो हमारे अंदर उमंग उत्साह होता है कि हम ये बनेंगे, ये बनेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, और जब बन जाते हैं तो
फिर क्या नशा
फिर खत्म,
खत्म। शुरू शुरू में होता
बस बनने बन, बनने तक था, बनने के बाद तो फिर वो भी बोझ लगने लगता है।
बनने
आज की दुनिया में मैंने इस बात को देखा कि जब तक उसको जॉब नहीं मिली तब तक जॉब मिल जाए, जॉब मिल जाए, बस मैं तैयारी कर रहा हूं। जॉब मिल गई, जॉब मिल गई तो सारा उमंग उत्साह खत्म।
तड़प
दो तीन सैलरी लेने के बाद ऐसे लगता है बस ठीक है,
ये तो लगना ही था।
अब आपको काम, अब पढ़ने की जरूरत नहीं, उमंग उत्साह खत्म।
ठीक है, कहने का भाव यह है कि हर्षित रहेंगे, अपने आप से बातें करना सीखो। हर्षित रहने के लिए बाबा और क्या कह रहे हैं, अपने से बातें करना सीखो।
अपने आप
अपने से बात करना ये बहुत बड़ी कला है, बहुत बड़ी कला है।
कला
परंतु उस कला में सोने पर सुहागा तब होता है जब, जब बाबा की श्रीमत पर हम उसको विचार करें, क्योंकि हम संगत हमारी गलत होगी तो हमारी सोच भी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी।
श्रीमत गलत
हमारे अपने से बात करना, अपने से बात तो सारे करते हैं, जो चोर हैं, डाकू हैं, बेईमान हैं, ठग हैं, जितने भी गंदे से गंदे काम करने वाले, वो भी अपने आप से बातें करते हैं, परंतु उनकी बुद्धि उल्टी चलती है। और अच्छी तो तब चले जब बाबा की श्रीमत पर चिंतन चले, तो अपार खुशी रहेगी। अपार खुशी उनको भी रहती है। हमने बड़ा फुल प्रूफ प्लान बनाया और अपने प्लानिंग में हम सक्सेस हो गए, परंतु वो रावण की प्लानिंग थी और ये राम की प्लानिंग है, बाप की प्लानिंग है, जिसमें मेरे सहित सर्व को सुख मिलने की प्लानिंग है।
राम
प्रश्न, बाप की शरण में कौन आ सकता है? कौन आ सकता है बाप की शरण में?
नष्ट मोह,
प्यार होता है, जिसको प्यार होता है
हम्म,
नष्ट मोह बनेगा।
बाप शरण किसको देते हैं? आ कौन सकता है? बाप शरण किसको देते हैं? दो प्रश्न बाबा पूछ रहे हैं।
तो बाप का कहना माना
जो बाबा कहना माने
बाप की शरण में वही आ सकते हैं जो पूरा पूरा नष्ट मोहा हो,
पूरा पूरा
जिनका देह से, देह के संबंधियों से यदि मोह है, अटैचमेंट है, तो वो नहीं आ सकते। जिनका बुद्धि योग सब तरफ से टूटा हुआ हो, कहीं भी जुड़ा हुआ ना हो, ना देह में जुड़ा हो, ना देह के संबंधियों में जुड़ा हो, ना इससे संबंधित किसी वस्तु में जुड़ा हो। यदि कहीं भी उसका मन जुड़ा हुआ होगा, चाहे प्यार में तो चाहे नफरत में, ये दोनों ही अटैचमेंट है। तो
नहीं, बाबा का प्यार में तो ठीक है,
बाबा के प्यार में नहीं, दुनिया के प्यार में। ये मेरा बेटा है, मेरा भाई है, मेरा मकान है, मेरे दोस्त हैं, मतलब किसी में भी यदि बुद्धि अटकी हुई है, प्यार हो चाहे नफरत हो, ये मेरा दुश्मन है, इस पड़ोसी ने मेरे खून नाक में दम कर रखा है, ये कर रखा है, वो कर रखा है, तो सारा दिन उसी का चिंतन लगेगा।
दुनिया
या तो प्यार वाले का चिंतन करेंगे या नफरत वाले का चिंतन करेंगे। बाबा को तो नहीं याद करेंगे ना। बाबा को याद करें, बाबा की श्रीमत पर चले, मित्र संबंधियों आदि में बुद्धि की लागत ना हो, बुद्धि में रहे मेरा तो एक दूसरा ना कोई।
शिव
मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई। ऐसे बच्चे ही <coughs> सर्विस कर सकते हैं, ऐसे बच्चे ही क्या कर सकते हैं?
सर्विस कर
सर्विस कर सकते हैं। बाप भी ऐसे ऐसे बच्चों को ही शरण देते हैं। कौन से बच्चों को शरण देते हैं?
जो बाप का कहना मान
सर्विस कर सकते हैं।
सर्विस कर
जो सर्विस ना करे पच्छड़ माल बाबा कहते, क्योंकि उसको खुद को समझ में नहीं आया, दूसरे को क्या समझाए। सर्विस तो वही करेगा ना जो खुद समझेगा। जरूरी नहीं कि मुंह से बोल करके सेवा होती है,
दिल से भी कर
मनसा भी सेवा होती है, कर्मणा भी सेवा होती है, आपके व्यवहार से भी सेवा होती है ना। जो बाबा के ज्ञान को अच्छी तरह समझ रहा होगा, अपने जीवन में धारण कर रहा होगा, ये सेवा है। क्योंकि आपके जीवन में धारणा है परमात्मा के डायरेक्शन पर, आप मुंह से बोलकर नहीं भी सुना पा रहे हैं तो भी आपका जो व्यवहार है वो दुनिया को बताएगा, भाई इन जैसा व्यवहार और कोई, बड़ा प्यार से, बड़ा रिस्पेक्टफुली, सम्मान से सबके साथ बात करते हैं जी। ठीक है ना? तो जब वो सबको आप रिस्पेक्ट देंगे, सम्मान देंगे, सहयोग देंगे, तो वो भी आपकी सेवा है। आपका व्यवहार भी क्या करता है?
सेवा कर
तो सेवा करने वाले बच्चों को, चाहे मनसा करो, वाचा करो, कर्मणा करो, सेवा करने वाले बच्चों को बाबा अपनी शरण देते हैं। नहीं तो ठीक है, सारे बच्चे। omshanti. ये है रूहानी बाप, टीचर, गुरु। ये तो बच्चे अच्छी रीति समझ सकते हैं, ये तो बाप बच्चे अच्छी रीति समझ सक गए हैं। दुनिया इन बातों को नहीं जानती। भल सन्यासी कहते हैं, क्या कहते हैं? शिवो हम, शिवो हम। तो भी ऐसे नहीं कहेंगे कि हम बाप टीचर गुरु हैं, हम बाप टीचर गुरु हैं। वे सिर्फ कहते हैं शिवो हम, तत् त्वम।
तो
परमात्मा सर्वव्यापी है। परमात्मा क्या है?
तरफ
सर्वव्यापी है। तो हर एक बाप टीचर गुरु हो जाए। तो सभी क्या बन गए? बाप टीचर गुरु हो जाए। ऐसे तो कोई समझते भी नहीं।
मनुष्य अपने को भगवान परमात्मा कहलाए, यह तो बिल्कुल ही रॉन्ग है, यह तो बिल्कुल ही रॉन्ग है। बच्चों को जो बाप समझाते हैं वे तो बुद्धि में धारण होता, वे तो बुद्धि में धारण होता है ना। उस पढ़ाई में कितनी सब्जेक्ट होती है? ऐसे नहीं, सब सब्जेक्ट स्टूडेंट की बुद्धि में रहती है। यहाँ जो बाप पढ़ाते हैं वो एक सेकंड में बच्चों की बुद्धि में आ जाता है, एक सेकंड में बच्चों की बुद्धि में आ जाता है।
आज
तुम रचयिता और रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान सुनाते हो। तुम रचयिता और रचना के आदि मध्य अंत का ज्ञान सुनाते हो। तुम ही त्रिकालदर्शी व स्वदर्शन चक्रधारी बनते हो। तुम क्या बनते हो?
त्रिकालदर्शी
त्रिकालदर्शी बनते हो व स्वदर्शन चक्रधारी बनते हो। उस जिस्मानी पढ़ाई में सब्जेक्ट बिल्कुल अलग है, सब्जेक्ट बिल्कुल अलग है।
बिल्कुल
तुम सिद्ध कर समझाते हो, सर्व का सदगति दाता वह एक ही बाप है। सभी आत्माएं परमात्मा को याद करती हैं, सभी आत्माएं परमात्मा को याद करती हैं। कहती हैं ओ गॉड फादर। क्या कहती हैं?
वो गॉड
हे गॉड फादर। तो जरूर बाप से वर्षा मिलता होगा, बाप से वर्षा मिलता होगा।
वर्षा
वे वर्षा खोने से दुख में आ जाते। कैसे खो जाता है वर्षा?
सही समझाओ
देह समझा और वर्षा गो।
वर्षा को
तो जरूर वर्षा खोने से दुख में आ जाते हैं। बाप का देह का कहना माना, देह के संबंधियों का कहना माना, खुशी गायब, दुख आएगा ही आएगा। ये सुख दुख का खेल है। सुख कब होता है? सतयुग त्रेता। और दुख कब होता है?
तो आपको कल
द्वापर कलयुग। इस समय सभी पतित दुखी हैं। कलयुग का अंतिम समय सारी दुनिया दुखी है, पतित है। पवित्र बनने से सुख जरूर मिलता है। पवित्र बनना माना
सुख सब
पवित्र बनना माना पवित्र किसे कहते हैं? भूल जाते हो, गड़बड़ होता है।
पवित्र होता जो पांच तत्वों कंट्रोल करता
कौन करता है कंट्रोल पांच तत्व?
परमात्मा का।
तो परमात्मा पवित्र है, आप पवित्र कब हो?
हम जब जब आत्मा समझते हैं जब
हम बाप के कहना मानेंगे
आत्मा बनना ही पवित्र बनना है। जब आत्मा के साथ कुछ भी चिपका हुआ होगा तो वो अपवित्रता है। जब आपने मेरा देह कहा, मेरा शरीर कहा, तो अपवित्रता। मेरा कुछ भी आपने कहा सिवाय शिव बाबा के तो अपवित्रता। मतलब दुनिया में कुछ भी मेरा कहने के लिए मेरे पास नहीं है, तब मैं पवित्र। जब सिर्फ और सिर्फ एक शिव बाबा मेरा है तब मैं पवित्र हूं। और दुनिया की किसी आत्मा को भी कहा कि वो आत्मा मेरी है तो भी अपवित्र, तो भी अपवित्र।
तय
दूसरे को मानना ही है पवित्र है।
मेरा चिपकाना प्योर क्या होता है? आपको बताया था एक बार, प्योर बताया था ना। प्योर क्या होता है? जिसमें कुछ मिला हुआ ना हो, मिलावट ना हो, तब पवित्र है।
कोई मिलावट ना हो,
मैं आत्मा में कुछ भी हमने मिलाया तो अपवित्रता आ गई।
आग
हाँ, शिव बाबा को मिलाएंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो एवर प्योर है। मेरा शिव बाबा कहेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है नहीं। परंतु यदि कोई और आत्मा को मिलाएंगे तो वो आत्मा शिव बाबा से कम है, तो आपकी पवित्रता भी क्या हो जाएगी?
कम हो जाए,
कम हो जाएगी। फिर घी होता है, एक घी आपने बहुत अच्छी तरह बनाया, एक थोड़ा कम अच्छी तरह बनाया,
उसमें लस्सी छोड़ दी
थोड़ा सा कुछ भी कुछ भी कुछ भी कुछ भी कमी रह गई, दे, दे, बनाए तो दो घी, परंतु दोनों घी में भी थोड़ी कमी रह गई। और यदि आप प्योर घी में प्योर घी मिलाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, परंतु आपने थोड़ा सा भी आ, कमजोर घी मिला दिया उसके अंदर तो भी
तो खराब कर देगा उसको।
उसकी तो कमी खराब कर देगा ना। समझ में आ गया?
हाँ जी, हाँ जी।
बिल्कुल एकदम मैं आत्मा और मेरा एक शिव बाबा।
शिव बाबा
वंडरफुल जो है ना बाबा की पढ़ाई है। तब आप बनते हैं पवित्र। सुख की दुनिया बाप स्थापन करते हैं। बच्चों को बुद्धि में यह रखना है कि हमको बाप समझाते हैं, नॉलेजफुल एक बाप ही है, नॉलेजफुल एक बाप ही है।
एक बार
सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान बाप ही देते हैं और सभी धर्म जो स्थापन हुए हैं वे अपने समय पर आएंगे। ये बातें और कोई की बुद्धि में नहीं है। तुम बच्चों के लिए बाप ने ये पढ़ाई बिल्कुल सहज रखी है, सिर्फ थोड़ा विस्तार से समझाते है। सहज, पर तो बाबा कहते मैं थोड़ा विस्तार से समझाता हूं। क्यों समझाते हैं? ताकि सभी को समझ में आ जाए। मुझ बाप को याद करो तो तुम तमो प्रधान से क्या बन जाएंगे?
सतो
सतो प्रधान बन जाएंगे। योग की महिमा बहुत है। प्राचीन योग भारत का गाया हुआ है, प्राचीन योग भारत का गाया हुआ है, परंतु योग से फायदा क्या हुआ? योग से क्या फायदा हुआ था, ये किसी को भी पता नहीं है।
फाइव
ये है गीता का वही योग, ये है गीता का वही योग जो निराकार भगवान सिखलाते हैं। कौन सिखलाते हैं?
निराकार।
निराकार भगवान सिखलाते हैं। बाकी जो भी हैं, बाकी जो भी हैं, जो भी सिखलाते हैं, वे मनुष्य हैं, वे मनुष्य हैं।
मनुष्य
देवताओं के पास तो योग की बात ही नहीं, देवताओं के पास तो योग की बात ही नहीं। ये हठ योग आदि सब मनुष्य सिखलाते हैं, देवताएं ना सीखते हैं ना सिखलाते हैं।
शुक्ला
देवी दुनिया में योग की बात नहीं। योग से सब पावन बन जाते हैं, वे जरूर यहां बनेंगे। बाप आते ही हैं संगम पर नई दुनिया बनाने, नई दुनिया बनाने।
बना
अभी तुम पुरानी दुनिया से नई दुनिया में बदली हो रहे हो। ये किसको समझाना भी वंडर है, ये किसको समझाना भी वंडर है।
बंड
हम ब्राह्मण चोटी हैं, सतयुग और कलयुग के बीच है ब्राह्मण चोटी। सतयुग और कलयुग के बीच में है ब्राह्मण चोटी।
ब्राह्मण
इसको ही संगम युग कहा जाता है, इसको ही संगम युग कहा जाता है, जिसमें तुम पुरुषोत्तम बन रहे हो। जिसमें तुम क्या बन रहे हो? पुरुषोत्तम बन रहे हो। ये बच्चों की बुद्धि में रहे कि हम पुरुषोत्तम बनते हैं, हम पुरुषोत्तम बनते हैं तो सदैव हर्षित रहेंगे, तो सदैव हर्षित रहेंगे।
हर्षित
जितना सर्विस करेंगे उतना हर्षित रहेंगे, उतना क्या रहेंगे?
हर्षित
हर्षित रहेंगे। कमाई करनी और करानी है, कमाई करनी भी है और करानी भी है।
करा
कैसे कमाई होती है? हर्षित कैसे रहते हैं?
दूसरों के बारे में अच्छा सोच।
जब हमारे में सुधार आ रहा है, जब हमारे में आगे बढ़ रहे हैं, उन्नति हो रही है, चढ़ती कला हो रही है, तो खुशी होती है ना। एक ही पोस्ट पर काम करते रहें, मजा आता है।
नहीं आता, बोर हो जाए।
अब पता हो कि यदि हम ये अचीव कर लें तो हमारा अगली प-, पद मिल जाएगा, हमारी उन्नति हो जाएगी, इंक्रीमेंट लगेगी, तब दो इंक्रीमेंट मिल जाएंगी यदि ये काम कर लिया जाए तो उस काम को करने में उमंग उत्साह रहेगा, क्योंकि इंक्रीमेंट मिलनी है, हमारा मतलब डेजिग्नेशन चेंज होना है, तो नेचुरल है, क्या रहेगा? उमंग उत्साह रहेगा। और यही रहना है, मरने तक टीचर ही बना रहना है, प्राइमरी टीचर ही रहना है, और फिर उसका उमंग उत्साह खत्म।
लक्ष्य बना लिया।
हाँ, मतलब यदि उससे कुछ पता हो कि प्रशस्ति पत्र भी मिलेगा, प्रशंसा मिलेगी, तो उसको काम करने का दिल करता है, क्योंकि प्रिंसिपल कहे कि हाँ तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो, तो ये भी उसके एक उमंग उत्साह को बढ़ा देता है, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से बाबा कहे कि ये बहुत अच्छा बच्चा है, तो इस बात को सुनने के लिए वो मेहनत करेंगे। तो करेंगे तो सुनने वालों को भी सुख मिलेगा। जितना प्रदर्शनी में सर्विस करेंगे, प्रदर्शनी में समझाएंगे ना, जब समझाएंगे दूसरों को खुशी मिलेगी, सुख मिलेगा। अभी भगवान से मिला दिया, वो कितना आपका धन्यवाद करेगा, कमाल है, हमें तो ये बातें पता ही नहीं थी, आपने हमें समझा दिया। तो आपको एक ने भी कह दिया कि आपने हमारे लिए बहुत अच्छा काम किया, तो आपका उमंग उत्साह क्या होता है?
बढ़
बढ़ जाता है, खुशी बढ़ जाती है। अपना और दूसरों का कल्याण होगा, उसमें अपना भी कल्याण और दूसरे का भी कल्याण, क्योंकि जितना ज्ञान का मंथन करेंगे, जितना ज्ञान दूसरों में बांटेंगे, तो आपका भी ज्ञान, आपकी भी समझ, अपने अंदर शक्ति बढ़ती जाएगी। छोटे सेंटर पर भी मुख्य पांच छह चित्र जरूर चाहिए। छोटा सा छोटा सेंटर हो तो कम से कम पांच छह चित्र तो वहां जरूर हो, उन पर समझाना सहज है। सारा दिन सर्विस ही सर्विस। आपकी बुद्धि में क्या रहना चाहिए सारा दिन?
सर्विस ही सर्विस।
सर्विस ही सर्विस, बस मुझे सेवा करनी है। मित्र संबंधियों तरफ कोई भी लागत नहीं होनी चाहिए। मित्र संबंधियों की तरफ आपकी बुद्धि लगी हुई नहीं होनी चाहिए। जो इन आंखों से देख रहे हो, जो इन आंखों से देख रहे हो, सबका विनाश।
देख रहे
सबका क्या होना है?
विनाश होना।
बाकी जो दिव्य दिव्य दृष्टि से देखते हो, दिव्य दृष्टि क्या है?
तीसरा नहीं।
जो बाबा ने तीसरा नेत्र हमारा खोला है, जो बाबा ने आकर हमें भविष्य के लिए समझाया है कि आप ये बनेंगे। तो ये बनना है, भी डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, और हमें टारगेट लक्ष्य क्या दिया है? आप सतयुग के देवता बनेंगे, उसके लिए ये विधि है। अब उस विधि पर आपकी हर समय क्या रहती है? दृष्टि रहती है, तो आपको सिद्धि प्राप्त हो जाती है। विधि से क्या मिलती है?
सिद्धि
सिद्धि मिल जाती है। दिव्य दृष्टि से देखते हो उनकी स्थापना हो रही है, ऐसे अपने से बातें करो तो तुम पक्के हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे?
पक्के हो
पक्के हो जाएंगे। बेहद के बाप से मिलने की खुशी होनी चाहिए। बेहद के बाप से मिलने की खुशी होनी चाहिए। कोई राजा के पास जन्म लेता है, कोई राजा के पास जन्म लेता है तो कितना फख्र में, कितना नशे में रहता है। तुम बच्चे स्वर्ग के मालिक बन रहे हो, हर एक अपने लिए मेहनत कर रहे हैं। हर एक क्या कर रहा है? अपने लिए मेहनत कर रहे हैं।
मेहनत कर
बाप सिर्फ कहते हैं, क्या कहते हैं? काम चिता पर बैठ तुम काले हो गए हो, काम चिता पर बैठ तुम काले हो गए हो, अब ज्ञान चिता पर बैठो तो गोरे बन जाएंगे, तो गोरे बन जाएंगे।
बन जाए।
बुद्धि में यही चिंतन चलता रहे। भल ऑफिस में काम करते रहो, मना नहीं किया बाबा ने, याद करते रहो। अब काम करें कि याद करें, ये मार पिटवाने वाले काम करता है बाबा।
उसके श्रीमत पर चल।
उसका नाम लेके कर दो काम।
शिव बाबा और काम गड़बड़ करते जाओ।
नहीं गड़बड़ नहीं
गड़बड़ होगा ही नहीं।
हाँ
जब उसकी याद में
फिर बाबा का नाम लिया।
भाई, जैसे भगत लोग ठगत लोग, भगत ठगत है ना, तो भगत ठगत है क्यों कहा?
काम करेंगे तो गड़बड़ होगा ही नहीं।
इसीलिए कहा कि हम दुकान पर बैठे हैं, राम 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 राम, कोई ग्राहक नहीं आया, राम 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 करते रहे, अच्छा आ गया, लिया, ठीक है, लूट लिया उसको, उसको लूट लिया, तो राम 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 नहीं हुआ।
ठीक है नहीं? मतलब बाबा की श्रीमत पर सबके साथ व्यवहार करें, चाहे आप ऑफिस में हो, चाहे वो दुकान में हो, तो चाहे आप घर में हो, कहीं भी हो, बाबा की श्रीमत के अनुसार सबके साथ क्या करना है, व्यवहार करना है, तभी आपको बाबा याद है।
अच्छा।
बाबा कहते काम करो पर तो उस काम में गलती नहीं करो। आप यदि ऑफिस में बैठे हैं, चाहे क्लर्क का काम कर रहे हैं, चाहे ऑफिसर का काम कर रहे हैं, परंतु तो आप काम जो है ना श्रीमत के विरुद्ध कर रहे हैं, क्योंकि अभी बाबा ने दो तीन दिन पहले कहा ना कि याद रखो कि डायरेक्टर मेरा वो नहीं है, मेरा डायरेक्टर शिव बाबा है। मैंने शिव बाबा के डायरेक्शन पर काम करना है, ना कि इस निमित्त डायरेक्टर के जो मेरा बॉस है, मैंने उसके डायरेक्शन पर नहीं, शिव बाबा के डायरेक्शन पर काम करना है, क्योंकि उससे श्रेष्ठ डायरेक्शन शिव बाबा की है।
कोई दे नहीं
जो शिव बाबा कहे कि ये इसका कहना मानना है तो मानना है, जो शिव बाबा के नहीं ये गलत करने के लिए कह रहा है तो आपने उसका कहना नहीं मानना है, चाहे वो कहे कि तू घर जा, चाहे वो कहे कि नौकरी छोड़, तेरे को नौकरी पर नहीं रखते, हाँ भगा दे, मतलब मैंने कोई गलती नहीं करनी, मैंने अपराध नहीं करना, मैंने किसी को दुख देने वाला कर्म
भगाई देते हैं वही।
नहीं।
नहीं करना है, कोई बात नहीं, क्यों करूं मैं दुख देने वाला कर्म। तो फिर जितना फुर्सत मिले रूहानी कमाई करो। कितनी बड़ी कमाई है, हेल्थ वेल्थ दोनों एक साथ मिलती है। किससे मिलता है हेल्थ? ज्ञान से वेल्थ, योग से हेल्थ। जितना ज्ञान और योग आपके पास होगा उतनी आपको हेल्थ वेल्थ मिलेगी। एक कहानी है अर्जुन और भील की। ऐसे गृहस्थ व्यवहार में रहकर ज्ञान योग में अंदर वालों से भी तीखे जा सकते। भील की कहानी याद है आपको? एकलव्य था और अर्जुन तो गुरु के पास सामने रहकर सीखता था, परंतु एकलव्य तो केवल उसको देखता था और मिट्टी का गुरु बनाकर और उनके डायरेक्शन के अनुसार अभ्यास करता था, और वो एकलव्य उससे भी एक्सपर्ट हो गया।
मिट्टी का बना के
तो बाबा कहते जो बाबा के सेंटर्स पर रह रहे हैं, जो समर्पित हैं, उनसे भी तीखे जा सकते हैं जो घर गृहस्थ में रहते हुए पवित्र रहते हैं, बाबा की श्रीमत पर चलते हैं, वो सेंटर वाले पर रहने वालों से भी तीखे जा सकते हैं। परंतु पुरुषार्थ तो करना पड़ेगा ना, बिना मेहनत के तो नहीं आगे चले जाएंगे। सारा मदार किस पर है? बाबा कहते याद पर।
सारा मदार है, पढ़ते सारे हैं, परंतु पढ़ करके याद कितना करते हैं,
याद करो। मंथन करो।
धारण करना
मनन चिंतन कितना करते हैं। मुरली तो सबने सुनी, परंतु उस पर मनन चिंतन कितना किया, अपने आप को कितना समझाया। यहाँ सब बैठ जाएंगे तो सर्विस कैसे करेंगे? सारे कहेंगे हम तो मधुबन में बैठे हैं जी, बस बाबा आपसे हम पढ़ते रहेंगे और योग करते रहेंगे।
बस।
हम्म, ना ऐसा ना चले भाई, फिर सर्विस कौन करेगा? रिफ्रेश होकर सर्विस में लग जाना। यहाँ आए, बाबा से रिफ्रेश हुए, जो बातें आपको मुझा रही थी, जो बातें आपको समझ में नहीं आ रही थी, आप मधुबन में आए, बाबा से मिले, अपनी जो उलझने थी उनको दूर किया, रिफ्रेश हुए और जाओ अब सर्विस। सर्विस का ख्याल रखना चाहिए। बाबा तो प्रदर्शनी में जा ना सके, अब बाबा तो नहीं जाएगा प्रदर्शनी में समझाने के लिए, क्योंकि बाप दादा दोनों इकट्ठे हैं। बाबा की आत्मा और इनकी आत्मा इकट्ठी है। ये वंडरफुल युगल है, ये वंडरफुल युगल है। इस युगल को तुम बच्चों के सिवाय कोई जान ना सके। अपने को युगल भी समझते हो, फिर भी कहते हैं मैं एक ही बाबा का सिक्की लद्दा बच्चा हूं। मैं एक ही बाबा का क्या हूं?
सिखी लता।
सिक्की लद्दा बच्चा हूं। इस लक्ष्मी नारायण के चित्र को देखकर बहुत खुशी होती है। हमारा दूसरा जन्म ये है। हम गद्दी पर जरूर बैठेंगे, हम गद्दी पर जरूर बैठेंगे।
ज़रूर।
तुम भी राजयोग सीख रहे हो। एम ऑब्जेक्ट सामने खड़ी है, एम ऑब्जेक्ट सामने खड़ी है। इन्हें को, इन्हें तो खुशी की खुशी है कि मैं बाबा का सिक्की लद्दा बच्चा हूं, मैं बाबा का सिक्की लद्दा बच्चा हूं। फिर भी सदैव याद ठहरती नहीं, सदैव याद ठहरती नहीं। और और तरफ ख्यालात चले जाते हैं। ड्रामा का लॉ नहीं, ड्रामा का लॉ नहीं जो एकदम याद ठहर जाए और कोई ख्याल ना आए। माया के तूफान याद नहीं करने देते, माया के तूफान याद नहीं करने देते। जानता हूं हमारे लिए बहुत सहज है, क्योंकि बाबा की प्रवेशता है। बाबा का नंबर वन सिक्की लद्दा बच्चा हूं। बाबा का नंबर वन सिक्की लद्दा बच्चा हूं। पहले नंबर में राजकुमार बनूंगा। पहले नंबर में क्या बनूंगा?
राजकुमार
राजकुमार बनूंगा। फिर भी याद भूल जाती है, अनेक प्रकार के ख्यालात आ जाते हैं। ये है माया, ये है माया।
माया
जब इस बाबा को अनुभव हो तब तो तुम बच्चों को समझा सके। ये ख्यालात बंद तब होंगे, ये ख्यालात बंद तब होंगे जब कर्मातीत अवस्था होगी, जब कर्मातीत अवस्था होगी।
कर्म की अवस्था
आत्मा संपूर्ण बन जाए फिर तो ये शरीर रह ना सके, फिर तो ये शरीर रह ना सके। शिव बाबा तो सदैव प्योर ही प्योर है। पतित दुनिया और पतित शरीर में आकर पावन बनाने का पार्ट भी किसका है?
हमारा बाबा का
शिव बाबा का है, इनका ही है। ड्रामा में बंधायमान है, ड्रामा में बंधायमान है कौन?
बताए शिव
शिव बाबा। वो भी बंधा हुआ है। हाँ, जैसे हम बंधे हुए हैं ऐसे शिव बाबा भी बंधा हुआ है।
बंद
एक्यूरेट टाइम पर आना पड़ता है, वरना सारा ड्रामा खराब हो जाएगा। हर एक आत्मा परमात्मा सहित इस ड्रामा के अंदर एक्यूरेट टाइम पर आती है। जैसी भी आत्मा है, तुम पावन बन गए तो फिर नया शरीर चाहिए। तुम पवित्र बन जाएंगे तो तुम्हें क्या चाहिए? सॉरी, नया शरीर चाहिए। शिव बाबा को अपना शरीर तो है नहीं, शिव बाबा को अपना शरीर तो
है नहीं
इस तन में इस आत्मा का महत्व है। इस शरीर में इस आत्मा का क्या है? महत्व है। उनका रखा क्या है? शिव बाबा आए, मुरली चलाकर चले जाते हैं। वे फ्री है। वे क्या है? शिव बाबा क्या है? फ्री है। कभी कहां कभी कहां चले जाएंगे। शिव बाबा को बंधन थोड़ा है। आए, मुरली चलाई और गए।
चले
बच्चों को भी फील होता है कि ये शिव बाबा मुरली चला रहे हैं। बच्चों को भी फील होता है शिव बाबा मुरली चला रहे हैं।
मुरली चला
तुम बच्चे समझते हो हम बाप का मदद करने के लिए इस गॉडली सर्विस पर खड़े हैं। बाप कहते हैं हम भी अपना स्वीट होम छोड़कर आए हैं। परम धाम अर्थात परे ते परे धाम है, मूल वतन। बाकी खेल सारा सृष्टि पर चलता है। तुम जानते हो ये वंडरफुल खेल है, बाकी दुनिया एक है, एक है।
दुनिया
वो लोग चांद पर जाने की कोशिश करते हैं। ये तो साइंस का बल है, ये तो साइंस का बल है।
साइंस
साइलेंस के बल से हम जब साइंस पर जीत पाते हैं तब साइंस भी सुखदाई बन जाती है। यहाँ साइंस सुख भी देती है तो दुख भी,
देखिए
वहां तो सुख ही सुख है। वहां पर क्या है? सुख ही सुख है, दुख का नाम नहीं है, दुख का नाम नहीं। ऐसी बातें सारा दिन बुद्धि में रहनी चाहिए, बुद्धि में रहनी चाहिए।
रहन
बाबा को कितना ख्यालात रहते हैं। बांधेलियां विष पर कितनी मारे खाती हैं। कोई तो मोहवश फिर फंस पड़ते हैं। निश्चय बुद्धि वाले झट कहेंगे हमको अमृत पीना है, हमको अमृत पीना है। इसमें नष्टो मोहा चाहिए, इसमें नष्टो मोहा चाहिए।
नष्ट हो
पुरानी दुनिया से दिल उठ जानी चाहिए। ऐसे ही सर्विस एबल दिल पर चढ़ सकते हैं, ऐसे ही सर्विसेबल दिल पर चढ़ सकते हैं, उनको शरणागति दे सकते हैं।
चढ़
कन्या पति की शरण में जाती है, कन्या पति की शरण में जाती है, विष बिगर नहीं रखते। पति की बनी और विष शुरू, विकार शुरू। फिर बाप को शरण लेना पड़ता है। विष से बचाने के लिए बाप के पास जाएंगे ना तो विष से बचेंगे, परंतु एकदम नष्टो मोहा चाहिए। यदि कोई शिव बाबा के पास समर्पित होना चाहती है तो क्या चाहिए? नष्टो मोहा चाहिए। यहाँ आकर फिर नहीं कहे मेरा पति पता नहीं खाना खाया होगा, क्या किया होगा, कैसे रह रहा होगा, ऐसा नहीं चाहिए।
सब कुछ भूलना
पतियों का पति मिला अब उनसे हम बुद्धि योग की सगाई करते हैं। बस मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना को। जैसे कन्या की पति से प्रीत जुट जाती है, ये है आत्मा की प्रीत परमात्मा से। ये है आत्मा की प्रीत परम आत्मा से। उनसे दुख मिलता है। दुनिया वाले पति से क्या मिलता है? दुख मिलता है, और इनसे सुख मिलता है। ये है संगम युग, इसको कोई जानता नहीं। तुमको कितनी खुशी होनी चाहिए। हमको खिवैया अथवा बागवान मिला है, हमको खिवैया अथवा बागवान मिला है जो हमको फूलों के बगीचे में ले जाते हैं। इस समय सभी मनुष्य कांटे मिसल बन पड़े हैं। सबसे बड़ा कांटा है काम विकार का। पहले तुम निर्विकारी फूल थे, धीरे धीरे कला कम हो गई, कला कम हो गई, अब तो बड़े कांटे हो गए हो। अब क्या बन गए हो? बड़े कांटे हो गए हो। बाबा को बबूल नाथ भी कहते। तुम जानते हो असली नाम शिव है। असली नाम क्या है? शिव है। बबूल नाथ नाम रखते हैं क्योंकि कांटों को फूल बनाते हैं, क्योंकि कांटों को फूल बनाते हैं। भक्ति मार्ग में बहुत नाम रखते हैं। भक्ति मार्ग में क्या करते हैं? बहुत नाम रखते हैं। वास्तव में नाम एक ही शिव है, क्योंकि वो सर्व का कल्याणकारी है। रुद्र ज्ञान यज्ञ व शिव ज्ञान यज्ञ बात एक ही है। रुद्र यज्ञ से विनाश ज्वाला निकली और श्री कृष्णपुरी अथवा आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना हुई। तुम इस यज्ञ द्वारा मनुष्य से देवता बनते हो। इस यज्ञ द्वारा मनुष्य से क्या बनते हो? देवता बनते हो। चित्र भी वंडरफुल बनाते हैं। विष्णु की नाभि से ब्रह्मा निकला, ये सब बातें तुम जानते हो। ब्रह्मा सरस्वती ही लक्ष्मी नारायण बनते हैं, ये निश्चय है, ये निश्चय है।
निश्चय।
लक्ष्मी नारायण ही फिर चौरासी जन्म के बाद क्या बनते हैं? लक्ष्मी नारायण ही चौरासी जन्मों के बाद क्या बनते हैं?
राम सीता
ऐसे तो काम खराब कर दिया, सारा बेड़ा गर्क कर गए।
ब्रह्मा ब्रह्मा सरस्वती बनते
हाँ, मतलब ब्रह्मा सरस्वती लक्ष्मी नारायण बनते हैं। लक्ष्मी नारायण चौरासी जन्म के बाद क्या बनते हैं?
ब्रह्मा सरस्वती।
ब्रह्मा सरस्वती बनेंगे।
यस
ठीक है क्या नहीं? क्योंकि चौरासी जन्म का खेल है ना। हाँ जी।
ये मनुष्य देव नहीं है, मनुष्य नहीं बनेंगे।
कौन?
ब्रह्मा सरस्वती
ब्रह्मा सरस्वती तो मनुष्य थे।
नहीं, चौरासी जन्म प्राप्त करने के बाद, लक्ष्मी नारायण के बाद।
के बाद की कह रहे हैं ना, चौरासी जन्म, चौरासी जन्म के बाद की कह रहे हैं बाबा,
लक्ष्मी नारायण चौरासी जन्म मनुष्य के लेंगे। लक्ष्मी नारायण मनुष्य है,
हाँ ठीक,
ठीक है नहीं? वो जब चौरासी लेंगे, लास्ट जन्म में परमात्मा आकर उन्हें अपना बनाते हैं ना,
संगम युग पर
संगम युग पर पतित से पावन बनाते हैं। तो कृष्ण का जन्म संगम पर होता है ना, और नारायण बनने के बाद, क्योंकि एक जन्म तो रह गया ना, जो चौरासी जन्म नारायण जो था वो जब चौरासी में जन्म में आता है तो चौरासीवां जन्म उसका ब्रह्मा के रूप में होता है।
ठीक,
ब्रह्मा विष्णु, ब्रह्मा शंकर विष्णु, और फिर जो है ना नारायण, नारायण से फिर ब्रह्मा शंकर विष्णु, ये तीन रोल उसने प्ले करने हैं।
प्ले कर एक ही आत्मा ने तीनों रोल प्ले कर।
हाँ, चौरासी जन्मों के बाद ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं। मनुष्य तो ऐसी बातें सुनकर चक्रित होते हैं,
हाँ ठीक है,
कहते क्या क्या बातें बताते हो, मेरे समझ में नहीं आता। खुशी में भी आते होंगे, परंतु माया कम नहीं है। काम महाशत्रु है, माया नाम रूप में फंसाए गिरा देती है। बाप को याद करने नहीं देती, फिर वे खुशी कम हो जाती है। इसमें खुश नहीं होना चाहिए, इसमें खुश नहीं होना चाहिए कि हम बहुतों को समझाते हैं।
खुश नहीं
पहले देखना है बाबा को कितना याद करता हूँ, बाबा को कितना याद करता हूँ। रात को बाबा को याद करके सोता हूँ या भूल जाता हूँ।
कई बच्चे तो पक्के नेमी भी हैं, पक्के नेमी भी हैं।
नहीं
तुम बच्चे बहुत लकी हो, बाप के ऊपर तो बहुत बोझ है, परंतु फिर भी रथ को रियायत मिल जाती है। रथ को क्या मिलती है? छूट मिलती है। ज्ञान और योग भी है, इसके बिगर लक्ष्मी नारायण पद कैसे पाएंगे? खुशी तो रहती है कि हम अकेला बाप का बच्चा हूं और फिर मेरे ढेर बच्चे। किसको खुशी रहती है ये बात?
ब्रह्मा भाई
मैं हूं अकेला शिव बाबा का बच्चा और हाँ सारे बाकी मेरे बच्चे।
मेरे पूरे ढेर है।
प्रजापिता ब्रह्मा के बाकी सारे बच्चे हैं प्रजापिता ब्रह्मा के। अब विष्णु और शंकर क्या होंगे?
वो तीनों भाई
हम्म, ब्रह्मा विष्णु शंकर क्या हैं?
भाई हैं।
भाई है।
वो ब्रह्मा विष्णु, विष्णु से ब्रह्मा वो तो एक ही है।
क्यों, क्यों जो है ना सो जाते हो, पता नहीं क्या बोल दे।
भाई ब्रह्मा से विष्णु, विष्णु से ब्रह्मा वो तो एक ही है।
एक ही है ब्रह्मा विष्णु शंकर, तीनों एक ही आत्मा के रोल हैं।
वो भी तो भाई,
भाई कैसे कहेंगे उनको?
वो भी तो भाई है।
हम्म,
वो भाई नहीं है, वो ब्रह्मा भाई नहीं है,
आपके भाई होंगे, आपका बड़ा भाई है, परंतु ब्रह्मा विष्णु शंकर आपस में भाई नहीं है।
नहीं वो थोड़ी ना, वो थोड़ी ना।
फिर ये नशा भी रहता है तो माया विघ्न भी डालती है। ये नशा भी रहता है कि मैं ही एक हूं और मेरे इतने सारे हैं, तब भी ब्रह्मा बाबा को माया क्या कर देती है? विघ्न डाल देती है। बच्चों को भी माया के विघ्न आते होंगे। कर्मातीत अवस्था आगे चलकर बनेगी, आगे चलकर बननी है, आनी है। ये बाप दादा दोनों इकट्ठे हैं, कहते हैं मीठे मीठे बच्चे, बाप तो प्यार का सागर है, इनकी आत्मा इकट्ठी है, ये भी प्यार करते हैं, समझते हैं जैसा कर्म मैं करूंगा मुझे देख और भी करेंगे।
मुझे दी और
बहुत मीठा रहना है। बच्चे बड़े सियाने चाहिए। बच्चे क्या चाहिए?
बड़े से
बड़े सियाने चाहिए। इन लक्ष्मी नारायण में देखो कितनी सियानप है।
इन लक्ष्मी नारायण में देखो कितनी सियानप है। सियानप से विश्व का राज्य लिया है। प्रदर्शनी द्वारा प्रजा तो बहुत बनती है, भारत बहुत बड़ा है, इतनी सर्विस करनी है। दूसरा याद में रहकर विकर्म भी विनाश करने हैं। ये है कड़ा फुरना, ये है कड़ा फुरना। फिकर, हम तमो प्रधान से सतो प्रधान कैसे बने, इसमें मेहनत है। इसमें क्या है? मेहनत है। सर्विस के चांस बहुत है, सर्विस के चांस बहुत है। ट्रेन में बैज पर सर्विस कर सकते हो, ट्रेन में बैज पर सर्विस कर सकते हो। ये बाबा, ये वर्षा, ये बाबा है शिव बाबा, और ये उसका वर्षा है। ये उनको बताना है कि भगवान से तुम मांगते रहते हो, ये भगवान का परिचय देना है उनको, और उससे आपको क्या मिलेगा ये बताना है। और परमात्मा आए हैं भक्ति का फल देने के लिए, ये सबको समझाना है। बरोबर पांच हजार वर्ष पहले भारत स्वर्ग था, लक्ष्मी नारायण का राज्य था, फिर जरूर इनका राज्य आना चाहिए। हम बाबा की याद से पावन दुनिया का मालिक बन रहे हैं। ट्रेन में बहुत सर्विस हो सकती है, एक डिब्बे में सर्विस कर दूसरे डिब्बे में चढ़ जाओ, चढ़ जाना चाहिए। ऐसी सर्विस करने वाला ही दिल पर चढ़ेगा। जो जाकर क्या करे, सेवा करे। इस पार्क में जाके समझाए, फिर दूसरे पार्क में जाके समझाए, जरूर थोड़ा ट्रेन में चढ़ना है, मतलब कहीं भी इस गांव में जाके समझाओ, फिर दूसरे गांव में, तीसरे गांव में। ऐसी सर्विस करने वाला ही दिल पर चढ़ेगा। बोलो, हम आपको खुशखबरी सुनाते हैं, तुम पूज्य देवता थे, फिर चौरासी जन्म ले पुजारी बने, आप फिर पूज्य बनो। सीढ़ी अच्छी है, इनसे ही तुम सतो रजो तमो स्टेज सिद्ध करनी होती है। स्कूल में पिछाड़ी में गैलप करने का शौक होता है, अब यहाँ भी समझाया जाता है, जिन्होंने टाइम वेस्ट किया उन्हों को गैलप कर सर्विस में लग जाना चाहिए। सर्विस की मार्जिन बहुत है, सर्विसेबल बच्चियां बहुत निकलनी चाहिए, सर्विसेबल बच्चियां बहुत निकलनी चाहिए, जिनको बाबा कहा भी भेज दे। ऐसी सेवा करने वाली बच्चियां हों, बस जहां बाबा चाहे उनको भेज दे। मंदिरों में सर्विस अच्छी होगी, मंदिरों में जाओ, वहां के पुजारियों को अच्छी तरह बैठकर एकांत में समझाओ। देवता धर्म वाले झट समझेंगे, जो देवता धर्म वाले होंगे वो आपकी बात को ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। गंगा स्नान पर भी तुम जाकर समझा सकते हो तो दिल पर लगेगा जरूर, तो दिल पर लगेगा जरूर। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, सदा हर्षित रहने के लिए रूहानी सर्विस करनी है, सच्ची कमाई करनी और करानी है, अपना और दूसरों का कल्याण करना है, ट्रेन में भी बैज पर सर्विस करनी है, पुरानी दुनिया से दिल हटा लेनी है, नष्टो मोहा बनना है, एक बाप से सच्ची प्रीत रखनी, एक बाप से सच्ची प्रीत रखनी है। वरदान, संगम युग के महत्व को जान हर समय विशेष अटेंशन रखने वाले हीरो पाठधारी भव। संगम युग के महत्व को जानना है कि कितना महत्वपूर्ण है ये समय, जो सारे संसार की चढ़ती कला होती है, स्वयं परमात्मा आकर सबको पावन बनाते हैं। समय विशेष अटेंशन रखने वाले हीरो पाठधारी। हीरो किसे कहते हैं? जो शुरू से लेकर अंत तक पार्ट बजाए, ऐसे हीरो पाठधारी भव। हर कर्म करते हुए सदा यही वरदान स्मृति में रहे। क्या स्मृति में रहे? कि मैं हीरो पाठधारी हूं, आदि से अंत तक श्रेष्ठ पार्ट बजाने वाला। तो हर कर्म विशेष होगा, हर सेकंड, हर समय, हर संकल्प श्रेष्ठ होगा। ऐसे नहीं कह सकते कि ये तो सिर्फ पांच मिनट साधारण हुआ। संगम युग के पांच मिनट भी बहुत महत्व वाले हैं। पांच मिनट पांच साल से भी ज्यादा हैं।
इसलिए इस समय इतना अटेंशन रहे, सदा का राज्य भाग्य प्राप्त करना है तो, सदा का राज्य भाग्य प्राप्त करना है तो अटेंशन भी सदा काल का हो। अटेंशन भी क्या हो?
सदा काल।
सदा काल का हो। स्लोगन, जिनके संकल्प में दृढ़ता की शक्ति है उनके लिए हर कार्य संभव है। उनके लिए हर कार्य संभव है। अच्छा, omshanti. और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल टेलीग्राम करें। Nine six five zero six nine double two seven zero पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। omshanti.